Hello friends, welcome to flavours in kitchen by Ankita. आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ लज़ानिया की recipe. ये बहुत ही इजी है बनाना घर पे, और इसमें जो मैं बनाने वाली हूँ इसमें आपको कोई भी lasagna sheets नहीं लेने पड़ेंगे। आराम से आप इसे घर पे रखे वेजिटेबल्स से बना सकते हैं और इसमें बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की भी ज़रूरत नहीं है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है जिसमें मैंने एक चम्मच बटर डाला है। बटर आप सॉल्टेड या अनसॉल्टेड कुछ भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बटर में एक चम्मच मैदा डाल रही हूँ। इसको आपको लो फ्लेम में ही आपको थोड़ी देर रोस्ट करना है, कम से कम ऐसे पाँच मिनट तक। जब और ये ध्यान रखना है हमें कि इसका कलर चेंज ना हो, तो लो फ्लेम पे ही हमें इसे थोड़ी देर ऐसे रोस्ट करना है। और ये देखिए, करीबन पाँच मिनट तक मैंने इसे रोस्ट किया है। और अभी मैं इसमें करीबन दो कप दूध डाल रही हूँ। दूध मैंने चिल्ड मिल्क यूज़ किया है यहाँ पे। तो आप ये ध्यान दें कि जब आपको इसमें मिल्क ऐड करना हो तो आप गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसी इसी तरह से थोड़ी देर चलाएं, उसके बाद आप गैस ऑन करें। और यहाँ पे एक बात और ध्यान देने वाली है कि आप जब भी दूध इसमें डालें तो आप चिल्ड दूध डालें इसमें, तो क्या है ना कि लम्ब्स नहीं बनेंगे इसमें। वरना क्या है कि अगर आप गर्म दूध डाल देंगे और एक साथ ऐसे डाल देंगे तो वो लम्ब्स बन जाएंगे। तो ये देखिए, थोड़ी देर low flame, low to medium flame पे मैंने इसको ऐसे चलाया है। तो अभी ये थोड़ा हमारा मिक्सचर जो है ठीक हो गया है। अभी मैं एक चौथाई चम्मच इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ, थोड़ा नमक मैंने डाला है और करीबन आधा टेबलस्पून के करीब मैंने इसमें पिज़्ज़ा सीजनिंग डाली है। पिज़्ज़ा सीजनिंग है, अगर आपके पास ऑरिगेनो है तो आप वो भी डाल सकते हैं, मिक्स्ड हर्ब्स है तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए, अभी हमारा वाइट सॉस बनकर रेडी हो गया है। बहुत ही इजी है बनाना वाइट सॉस। और यहाँ पे मैंने करीबन एक चौथाई कप ग्रेटेड चीज़ लिया है। चीज़ भी आप अमूल चीज़ मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, आप कोई भी प्रोसेस चीज़ ले सकते हैं। और ऐसे ही हमें लो फ्लेम पे इसे अच्छे से चलाना है जब तक कि ये मेल्ट ना हो जाए। और अभी यहाँ पे मैं दो कप इसमें डाल रही हूँ पास्ता, जो मैंने पहले से बॉईल करके रखा हुआ है।
बॉईल करते वक्त मैंने थोड़ा पानी में नमक डाल दिया था, तो अभी हमें क्या है कि एक्स्ट्रा पास्ता के लिए हमें नमक डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ एक तरफ दूसरी कढ़ाई में मैंने दो चम्मच तेल लिया है, जिसमें मैंने करीबन एक चम्मच आइदर आप ग्रेटेड लहसुन ले या फिर मिन्स्ड वाले या फिर लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हैं, वो मैंने डाला है। डालकर आप थोड़ी देर चलाएं और करीबन एक आधा कप के करीब मैंने इसमें लंबे कटे हुए प्याज लिए हैं। एक प्याज, एक बड़ा प्याज आप उसको स्लाइस कर ले लंबा लंबा, आप वो इसमें डाल दें। और यहाँ पे मैंने एक शिमला मिर्च लिया है, हरी शिमला मिर्च है यहाँ पे, उसको भी मैंने लंबा लंबा काट कर इसमें डाल दिया है। और करीबन एक कप मैंने यहाँ पे स्लाइस किए हुए मशरूम लिए हैं, वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। सब्ज़ियाँ आप कोई भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। सब्ज़ियों का आपके घर में जो भी अवेलेबल सब्ज़ी है, अगर आपके पास ब्रोकली है आप वो ब्रोकली डाल सकते हैं, अगर आपके पास पालक है तो आप वो भी डाल सकते हैं। सब्ज़ियाँ आप कुछ भी अपने हिसाब से जो भी आपको पसंद है सब्ज़ियाँ आप इसमें डाल सकते हैं। और अभी हम इसको थोड़ी देर चलाने के बाद हम ऐसे कवर कर देंगे। लो फ्लेम पे ही हमें इसको रखना है और ज़्यादा हमें इसको बहुत तो ओवर कुक नहीं करना है, थोड़ा बस कि हमारा मशरूम थोड़ा गल जाए। और यहाँ पे मैंने बॉईल किए हुए मकई के दाने लिए, इसे भी मैंने इसमें डाल दिया है। तो करीबन आधा कप के करीब मैंने इसमें कॉर्न डाला है, वो भी पहले से बॉईल करके मैंने रखा हुआ था। अब यहाँ पे मैंने थोड़ा पनीर इसमें डाला है। ये देखिए, पनीर आप चाहें तो मार्केट का यूज़ कर सकते हैं या घर पे बना हुआ यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ी देर चलाने के बाद अभी मैं इसमें करीब एक कप डाल रही हूँ पिज़्ज़ा पास्ता सॉस। ये मार्केट में अवेलेबल होता है और अगर आप घर पे बनाना चाहें तो आराम से आप पिज़्ज़ा पास्ता सॉस घर पे भी बना सकते हैं। आपको मेरे चैनल पे भी मिल जाएगी इसकी रेसिपी। यहाँ पे मैंने एक टेबलस्पून के करीब चिली फ्लेक्स डाला है और आधा टेबलस्पून के करीब मैंने इसमें मिक्स्ड हर्ब्स डाले हैं। मिक्स्ड हर्ब्स आप जैसा मैंने पहले बताया, आप चाहें तो ऑरिगेनो डाल सकते हैं, वो डोमिनोज़ वाले के साथ जो आता है वो डाल सकते हैं, या फिर जो आपको मार्केट में अवेलेबल होता है वो डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो टेबलस्पून इसमें ऑलिव्स भी डाले हैं। और यहाँ पे मैं एक बेकिंग डिश को ग्रीस कर रही हूँ। ग्रीस करके अब हम क्या करेंगे, लेयर्स बनाना स्टार्ट करेंगे। तो अभी मैंने white sauce pasta जो रेडी किया है, तो white sauce pasta मैं इसमें उसका एक लेयर बना रही हूँ। और इस तरह से देखिए एक लेयर बन गया है। इस उसके ऊपर मैं अब क्या करूँगी, थोड़ी जो हमने वेजिटेबल्स बना के रेडी किए थे तो एक लेयर मैं अभी वेजिटेबल्स का डाल रही हूँ इसमें। तो ये देखिए सब्जियों का एक लेयर हो गया। सब्जियाँ जैसा मैंने पहले बताया आप कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं। और यहाँ पे ये देखिए मैं दूसरा लेयर अभी इसमें डाल रही हूँ और ये लेयर भी हमारा रेडी हो गया। इसके ऊपर से वापस से हम सब्जियों का लेयर करेंगे। ये सब्जियों का भी लेयर रेडी हो गया है। और ये देखिए अभी ये हमारा लास्ट लेयर हो गया पास्ता का। आपको ये ध्यान देना है कि जो पास्ता का जो लेयर है वो टॉप में आए। और अभी हम यहाँ पे इसके ऊपर ग्रेटेड पिज़्ज़ा चीज़ अभी मैं डाल रही हूँ। ये देखिए पिज़्ज़ा चीज़ अभी मैंने पूरा अच्छे से स्प्रेड कर दिया है इसके ऊपर। और अभी हम इसको करीब एक सौ अस्सी डिग्री पे पंद्रह से बीस मिनट्स तक बेक कर लेंगे प्री हीटेड अवन में। तो अभी ये देखिए ये बेक होने के बाद बिल्कुल रेडी हो चुका है हमारा लज़ानिया और ये बहुत ही यम्मी लग रहा है देखने से। फ्रेंड्स, आप इसको आराम से घर पे ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी होती है ये डिश। और अभी इसको थोड़े देर हम इसको रखकर पंद्रह से बीस मिनट तक रखकर हम इसको कट कर लेंगे। और इसको अभी कट करने के बाद हम इसके लेयर्स जो हैं आप आराम से इसको ऐसे निकाल लें। ये देखिए बहुत ही हमारी चीज़ी सी लज़ानिया रेडी हो गया है। और ये देखिए ये लेयर्स भी आपको इसमें दिखेंगे वेजिटेबल्स के और पास्ता के, और चीज़ भी मेल्ट होकर बहुत अच्छे से कलर आया है चीज़ का। तो आप इसको आराम से ट्राई कर सकते हैं। और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि कैसा बना है आपका lasagna. Thank you for watching.